दोस्तों नमस्कार, N C E R T गणित कक्षा दसवीं में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम प्रश्नावली चार दशमलव चार के प्रश्न संख्या पाँच को देखने वाले हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलते रहे। तो आइए प्रश्न संख्या पाँच क्या है देख लेते हैं। प्रश्न संख्या पाँच है, एक परिमाप क्या परिमाप अस्सी मीटर तथा क्षेत्रफल चार सौ मीटर स्क्वायर के एक पार्क बनाना संभव है? यदि है तो उनकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात कीजिए। दोस्तों यहाँ पे हमें क्षेत्रफल और परिमाप दिया गया है और हमें लंबाई चौड़ाई बोल रहा है निकालने के लिए, ठीक है। तो आइए सॉल्व कर लेते हैं। पहले देखिए हमें लंबाई चौड़ाई में से पता रहना चाहिए दोनों चीज़, तो आइए इसे मान लेते हैं। देखेंगे माना कि माना कि पार्क की लंबाई बराबर एक्स मीटर, ठीक है, तथा पार्क की चौड़ाई बराबर वाई मीटर, ठीक है। अब चलिए प्रश्न से प्रश्न से यहाँ पे हमें पहले परिमाप दिया गया है, इसलिए हम पहले परिमाप का काम करेंगे। दोस्तों आपको यहाँ पे हमें क्या चीज़ का परिमाप दिया गया है, आयत का दिया गया है कि वर्ग का दिया गया है, तो आपको इस बात से पता चल जाना चाहिए कि वर्ग की चारों भुजा जो है सेम होती है, लंबाई एक्स तो एक्स ही होगा और आयत की अलग अलग होती है। तो यहाँ देखिए एक्स वाई है, इसका मतलब आयत है, ठीक है। तो लिखेंगे आयत की आयत की परिमाप परिमाप बराबर कितना दिया गया है, अस्सी मीटर, ठीक है। तो आयत का परिमाप क्या आता है, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर अस्सी, ठीक है। और टू है और लंबाई कितना है, एक्स है, प्लस यहाँ पे चौड़ाई वाई है बराबर अस्सी, ठीक है। और इस दो को हम गुना करेंगे तो ज़्यादा लफड़ा हो जाएगा, इसलिए हम इसको इस साइड भेज देते हैं। क्या हो जाएगा, x plus Y बराबर चालीस अस्सी है और अस्सी में दो से भाग दे देंगे तो ये आ जाएगा चालीस, क्योंकि ये गुना में था तो नीचे जाएगा तो भाग में आ जाएगा, ठीक है। तो ये हम लिख सकते हैं इसको y बराबर चालीस माइनस एक्स, चालीस तो इधर है ही और x को इस साइड भेज दिए, ठीक है। इसको आप चाहे तो समीकरण एक भी मान सकते हैं, मैं समीकरण एक मान लेता हूँ इसको, ठीक है। अब लिखेंगे अब अब यहाँ पे कितना दिया गया है, क्षेत्रफल दिया गया है चार सौ मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो आइए क्षेत्रफल भी निकाल लेते हैं। आयत की का क्षेत्रफल बराबर कितना दिया गया है, चार सौ मीटर स्क्वायर। और आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई, तो x into Y हो जाएगा बराबर चार सौ, ठीक है। और एक्स वाई हो जाएगा चार सौ, और यहाँ पे y का मान हमारा कितना निकला है, चालीस माइनस एक्स, तो y का मान यहाँ पे रख देंगे, ठीक है। और x into Y का मान कितना है, चालीस माइनस एक्स बराबर चार सौ, ठीक है। इसे सॉल्व कर लेंगे। चालीस को x से गुना करेंगे तो चालीस एक्स, और माइनस एक्स को x से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का एक्स स्क्वायर बराबर का चार सौ है तो चार सौ, ठीक है। और चूँकि हमको चार का घात जो है घटते या बढ़ते क्रम में लिखना होता है, इसलिए हम एक्स स्क्वायर को इस साइड ला लेंगे, तो क्या हो जाएगा माइनस का एक्स स्क्वायर और ये प्लस में है तो प्लस का चालीस, और ये प्लस में चार सौ है इस साइड लाएंगे तो माइनस का चार सौ बराबर जीरो, ठीक है। और यहाँ पे माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस चालीस, यहाँ पे एक्स है चालीस एक्स माइनस चार सौ, चार सौ बराबर जीरो, ठीक है। और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस चालीस एक्स और माइनस का चार सौ। अब इसे हम गुणनखंड विधि से बना सकते हैं। तो गुणनखंड विधि से बनाने के लिए पहले हमें यहाँ पे चार सौ का गुणनखंड करेंगे और हमें बी यहाँ पे दो ऐसा संख्या लाना है जो माइनस प्लस करने पर बीस आ जाए। तो हमारा आ जाता है बीस बीस, अगर हम ले लेते हैं तो बीस माइनस का बीस और माइनस बीस, तो ये आ जाता है माइनस चालीस, और इसको गुना भी करेंगे हम तो चार सौ आ जाएगा, ठीक है। तो आइए हम ले लेते हैं एक्स स्क्वायर माइनस बीस और यहाँ पे एक्स है तो एक्स माइनस बीस एक्स और माइनस चार सौ बराबर जीरो, ठीक है। यहाँ पे कॉमन ले लेंगे अब, तो यहाँ पे x common आ जाएगा, तो x common लेंगे तो क्या बचेगा, यहाँ पे x minus x x cancel हो जाएगा बीस, यहाँ पे माइनस का बीस कॉमन लेंगे तो x minus बीस आ जाएगा, ये भी बराबर जीरो, ठीक है। और ये दो है तो एक लिखेंगे, एक कॉमन ले लेंगे तो x minus बीस इंटू एक्स माइनस बीस बराबर जीरो। अब इसे अलग अलग लिख देंगे और x minus बीस बराबर जीरो और इधर भी हो जाएगा x minus बीस बराबर जीरो, तो x बराबर आ जाएगा बीस और x बराबर आ जाएगा बीस, ठीक है। अब x बराबर हमारा बीस आ गया है तो लिखेंगे x हम किसको माने थे, तो आइए देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पे पार्क की लंबाई x मानी थी और हमें यहाँ पे प्रश्न में करा है लंबाई चौड़ाई दोनों ज्ञात करें, तो हम तो अभी लंबाई ज्ञात करे हैं, चौड़ाई क्या है y है और y का मान यहाँ पे है चालीस माइनस एक्स, ठीक है। तो आइए इसे लिख लेते हैं।
तो हमारे पास लंबाई कितना लिखा है, लिखेंगे यहाँ पे पार्क की लंबाई x है बराबर कितना निकला है बीस मीटर। ठीक है, यहाँ पे लिख देंगे अतः, लिखेंगे इसलिए चौड़ाई बराबर चौड़ाई y बराबर क्या था चालीस माइनस एक्स, तो चालीस एक्स का वैल्यू कितना है बीस है, तो ये भी आ जाएगा बीस मीटर। ठीक है, बीस मीटर। अब देखिए हमारे प्रश्न में कह रहा है क्या एक क्या परिमाप अस्सी मीटर तथा क्षेत्रफल चार सौ मीटर स्क्वायर के एक पार्क बनाना संभव है? यदि संभव है तो उनकी लंबाई चौड़ाई ज्ञात कीजिए। लंबाई चौड़ाई हम ज्ञात कर लिए हैं तो इसका मतलब पार्क बनाना संभव है। तो आइए लिख लेते हैं इसे, यहाँ पे लिख देंगे हाँ पार्क बनाना संभव है, संभव है। यही हो जाएगा हमारा आंसर। I hope कि आप सबको सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार का डाउट हो तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।